अभी मैं पूछ रही थी अपने साथी से, दीपक जोशी जी से, मैंने कहा भाजपा छोड़ के आए हैं कांग्रेस में, गाड़ी में पूछ रही थी। मैंने कहा भाई क्यों छोड़ी? कहा दीदी हमारे इलाके में ना बहुत भ्रष्टाचार हो रहा था और मैं बार बार गया, मैं हर नेता के पास गया और मैंने कहा यहाँ मेरे इलाके में बंद कर दो, जो कुछ करना है कहीं और करो, मेरे इलाके में मत करो। किसी ने मेरी सुनी नहीं। दो साल से मैं कहता रहा, ऊब गया, एक दिन गुस्सा चढ़ गया, छोड़ दिया। खुद कह रहे हैं। तो आजकल राजनीति में लोग आ रहे हैं तो किस लिए आ रहे हैं? क्योंकि व्यापार बन गया है। राजनीति में आ रहे हैं कि चलो लूटेंगे, अपने महल बनाएंगे, खुश रहेंगे, अपने बच्चों को भेज देंगे विदेश पढ़ाई करने के लिए, पब्लिक जाए भाड़ में। क्या ये है राजनीति का मकसद? नहीं है ना।
दिल की धड़कन है, मध्य क्षेत्र है, इसलिए आप विशेष कृपा इस पर बरसाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा बुधवार को dewas जिले के खातेगांव पहुंची और यहां से कांग्रेस प्रत्याशी deepak joshi के समर्थन में विशाल जनसभा को संबोधित किया। प्रियंका ने बीजेपी छोड़ कांग्रेस में आए पूर्व मुख्यमंत्री kailash joshi के बेटे और पूर्व मंत्री deepak joshi समेत जिले के सभी प्रत्याशियों के समर्थन में वोट की अपील की। इस दौरान जिले के सभी पांच प्रत्याशी मंच पर मौजूद रहे। प्रियंका ने जनता से कहा, आपसे शिकायत है, आप जागरूक नहीं बन रहे। आपकी आजादी के लिए लड़ाई लड़ी गई। लोकतंत्र में सर्वोपरि जनता है या नरेंद्र मोदी जी, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री जी। मन बना लो, जनता सशक्त बने। बहुत आदत बिगाड़ दी हमने। बच्चों को टोकते हैं, नेताओं को नहीं टोकते। मध्य प्रदेश में बाईस हजार घोषणाएं इन्होंने की। मैंने deepak joshi जी से पूछा, भाजपा क्यों छोड़ी? बोले, दीदी मेरे इलाके में जमकर भ्रष्टाचार हुआ, बार बार गया, कोई सार नहीं निकला, किसी ने नहीं सुनी तो छोड़ दी। आदिवासी इलाकों में जाती हूं तो लोग बोलते हैं कि आपकी दादी ने हमें पट्टे दिए, जल जंगल जमीन का हक दिलाया। खातेगांव विधानसभा सीट पर इस बार बीजेपी, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी सहित ग्यारह प्रत्याशी मैदान में हैं। इस विधानसभा सीट पर ब्राह्मण समाज का काफी प्रभाव है। इसी वजह से भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस ने अधिकांशतः इस सीट पर ब्राह्मण समाज के प्रत्याशी को मैदान में उतारकर जीत हासिल करने की कोशिश की है। भारतीय जनता पार्टी इस कोशिश में साल उन्नीस सौ तिरानवे से लगातार सफल भी हुई है। साल उन्नीस सौ तिरानवे के बाद इस सीट पर कांग्रेस का कोई प्रत्याशी विजयी नहीं हो पाया। इस बार तीन दशक से हार रही कांग्रेस खातेगांव में कड़ी टक्कर देने वाली है। इसी के चलते प्रियंका गांधी की आम सभा भी कराई गई है। राजनीति में प्रियंका गांधी की सभा से यह भी संदेश दिया गया है कि पूर्व मुख्यमंत्री दिवंगत kailash joshi के पुत्र के साथ पूरी कांग्रेस खड़ी है। विदित है कि तीन महीने पहले ही deepak joshi ने बीजेपी छोड़कर कांग्रेस का दामन थाम लिया था। खातेगांव विधानसभा dewas जिले की पांच विधानसभाओं में से एक है। खातेगांव विधानसभा सीट पर बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य जैसे सभी सामान्य मुद्दे हैं, जो कि हर विधानसभा सीट पर पक्ष और विपक्ष के आरोप प्रत्यारोप में रहते हैं। मगर इस विधानसभा सीट पर अवैध उत्खनन एक ऐसा मुद्दा है जो कि दूसरी विधानसभाओं से इसे अलग करता है। इसके अलावा खातेगांव विधानसभा क्षेत्र में कांग्रेस ने भ्रष्टाचार को भी एक बड़ा मुद्दा बनाकर लोगों का समर्थन हासिल करने की कोशिश की है। दूसरी तरफ बीजेपी विकास के मुद्दों पर चुनाव लड़ रही है। खातेगांव में पिछले कुछ वर्षों में सड़कें और मूलभूत सुविधाओं में काफी सुधार भी हुआ है।